नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the automotives में और आज हम बात करेंगे oxygen sensor कैसे काम करता है। तो इस वीडियो में आज हम देखेंगे कि oxygen sensor व्हीकल में कहां पर फिट किया जाता है, उसका कंस्ट्रक्शन किस तरह का है और oxygen sensor काम कैसे करता है। तो शुरुआत करते हैं oxygen sensor के location से। तो इंजन और कैटालिटिक कन्वर्टर के बीच में लगाया जाता है पहला oxygen sensor, जिसे कहा जाता है अपस्ट्रीम oxygen sensor. इसका काम है कि एग्जॉस्ट गैस के अंदर जितना ऑक्सीजन है उसके कंसंट्रेशन को मेज़र करना, जिसकी मदद से जो ECM है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, वो डिसाइड करता है कि इंजन में रिच मिक्सचर जा रहा है या फिर लीन मिक्सचर। जबकि दूसरा oxygen sensor जो है वो बिल्कुल कैटालिटिक कन्वर्टर के बाद लगाया जाता है, जिसे कहा जाता है डाउनस्ट्रीम oxygen sensor. ये कैटालिटिक कन्वर्टर की एफिशिएंसी को मेज़र करता है। तो अब बात करते हैं oxygen sensor के कंस्ट्रक्शन की। तो जो मेन बॉडी है उसके अंदर एक सेंसिंग एलिमेंट होता है जिसे कहा जाता है जिंक्रोनियम डाइऑक्साइड। अब जिंक्रोनियम डाइऑक्साइड का जो एलिमेंट है उसके अंदर एक हीटर कोर रखा जाता है और हीटर कोर के अंदर एक पैसेज होता है जिसके अंदर एटमॉस्फेरिक एयर आ जा सकती है। अब जो सेंसिंग एलिमेंट है उसके साथ दो वायर्स कनेक्ट होते हैं जिसे कनेक्ट किया जाता है कैप के साथ, जो कि बाद में ECU के साथ कनेक्शन करने में मदद करती है। तो बात करते हैं oxygen sensor के working की। तो oxygen sensor normally exhaust manifold के ऊपर माउंट होता है। अब oxygen sensor में जो हीटर कोर है उसके अंदर एटमॉस्फेरिक एयर को पहले एंटर किया जाएगा, फिर हीटर कोर उसी एयर को गर्म करेगा। अब जो एटमॉस्फेरिक एयर है उसका ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेशन एग्जॉस्ट गैस के ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेशन से ज़्यादा होगा, जिसके कारण जो जिंक्रोनियम डाइऑक्साइड है उसके अंदर आयोनाइजेशन प्रोसेस होगी और हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑक्सीजन की साइड से लो कॉन्सेंट्रेशन ऑक्सीजन की साइड पे इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होगा, जो फ्लो प्रोड्यूस करेगा जो सेंसिंग एलिमेंट है उसके अंदर वोल्टेज। ये वोल्टेज 0.1 से लेके 0.9 तक प्रोड्यूस हो सकते हैं, यानी कि 0.1 वोल्टेज का मतलब है कि जो मिक्सचर है वो लीन है और 0.9 वोल्टेज का मतलब है जो मिक्सचर है वो रीच है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और susbscribe kijiye the automotives channel को, ताकि नए लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल वीडियो का notification आपको सबसे पहले मिला रहे।